गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम देखेंगे कि कैसे इवेल्युएट करते हैं जो भी आपको एक्सप्रेशन गिवन होती है और जब आपको उन वेरिएबल्स की वैल्यू ऑलरेडी गिवन होती है, ठीक है? अब तक तो हम अननोन समझ के कर रहे थे, अगर अब हमें उनकी वैल्यू पता हो जाए तो कैसे करेंगे? You have given x plus seven for x is equal to two it means value of x is two तो जो भी आपकी एक्सप्रेशन है उसमें आपको टू पुट करना है means two plus seven that is nine answer okay next one क्या है? Sixteen minus four y four y is equal to four means y के प्लेस पे आपको क्या रखना है? फोर रखना है। सिक्सटीन माइनस फोर वाई के प्लेस पे क्या रखना है? फोर क्योंकि फोर आपको गिवन है तो क्या हो जाएगा? सिक्सटीन माइनस फोर फोर जा sixteen that is zero okay next one क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर टू में y minus two x given है, जहाँ पे y की भी वैल्यू गिवन है और x की भी वैल्यू गिवन है। ठीक है भाई, जो भी गिवन है रख दीजिए, y है आपका twenty five minus two into x की वैल्यू कितनी गिवन है? सेवन। सोल्व कर देंगे, twenty five twenty five minus seven two जा फोर्टीन। लेस करेंगे तो कितना आएगा भाई? Five minus four, one, two minus one one. Answer. Do like this, okay. Now the, देखो मैं ईच एंड एवरी पार्ट नहीं करा रही हूँ आपको, फ़र्स्ट टू टू पार्ट करा रही हूँ, कहीं से भी जो मुझे लगा थोड़ा सा टिपिकल आपके लिए। इसी वे में आपको जो रेस्ट ऑफ द पार्ट है, जैसे बी और सी, हर एक क्वेश्चन में फोर पार्ट है, ठीक है, और किसी में फाइव टू सिक्स भी हो सकते हैं। तो आपको सिर्फ कंसेप्ट क्लियर करना है, क्वेश्चन को मत रटा करो कि मैडम ने टू पार्ट कराए तो टू पार्ट मुझे करके दे दोगे। सभी पार्ट करने आपको, अगर कोई पार्ट समझ में नहीं आता तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। Ten x plus z minus y, जहाँ पे एक्स की भी वैल्यू आपको दी है, वाई की भी दी है और जेड की भी दी है, मीन्स टेन इंटू एक्स के प्लेस पे क्या रखेंगे, थ्री प्लस जेड के प्लेस पे क्या रखेंगे, सेवन माइनस वाई, वाई के प्लेस पे क्या रखेंगे, माइनस फाइव। बात समझ में आई? अब सोल्व कैसे करेंगे, देखो मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई करिए, टेन थ्री जा थर्टी प्लस सेवन। अब देखो बाहर भी माइनस है और नंबर के साथ भी माइनस है, तो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या आ जाएगा आपके पास, सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व, तो क्या आ जाएगा आपके पास फोर्टी टू। आंसर क्या हो जाएगा, forty two. Okay, now come to the next question. Question three में क्या गिवन है भाई, फोर एक्स स्क्वायर, जहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या है, थ्री, एक्स स्क्वायर दिया, इट मीन्स आप भी एक्स स्क्वायर कर दीजिए, फोर इंटू एक्स स्क्वायर का मतलब थ्री स्क्वायर, राइट, क्योंकि थ्री दिया था एक्स के प्लेस पे थ्री रख देंगे। अब इसका क्या मतलब है, थ्री का स्क्वायर मीन्स आप इसको टू टाइम लिखेंगे, थ्री और कितने times, two times, three into three, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा Thirty six, right. Next क्या हो जाएगा, thirty six minus two x square, जहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या गिवन है फोर, तो पहले थर्टी सिक्स लिखेंगे minus two into x square means four square. अभी बताया था कैसे सोल्व करेंगे। Thirty six minus two into four कितने times, two time, four into four. Thirty six minus two four जा एट, अगर ऐसे नहीं करना तो ऐसे कर लो क्योंकि मल्टीप्लाई कैसे भी कर सकते हो। फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, तो आंसर कितना है thirty six minus thirty two, that is four, right. यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट होता है। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है बेटे, क्वेश्चन नंबर फोर में आपको गिवन है फ्रॉम the following formula, आपको एक फॉर्मूला गिवन है, ए is equal to क्या दे दिया, three A plus five B minus eight C minus twenty nine, जहाँ पे ए की वैल्यू कितनी है एटीन। बस आप इस फॉर्मूले में ये वैल्यूज पुट कर दीजिए, right. Three into A, three into A means eighteen रख दीजिए, प्लस फाइव, बी की वैल्यू क्या गिवन है बेटा जीरो, जीरो रख दीजिए, माइनस एट, सी की वैल्यू क्या गिवन है माइनस थ्री रखिए, माइनस ट्वेंटी नाइन। सिर्फ जो भी आपको ए बी सी की वैल्यू दी है उनके प्लेस पे वो वैल्यू पुट करनी है आपको, और कुछ नहीं करना है। जब आप पुट कर दोगे उसके बाद कैलकुलेशन करनी है, और ये तो हमें आती है हमेशा, कैसे करते हैं। अब देखो मल्टीप्लाई है ना दोनों, तो एटीन थ्री जा कितना होता है फिफ्टी फोर प्लस, अब एक बात देखिए फाइव की जीरो से आपने तो देखा होगा, मजाक में भी कहते हैं कि ज़्यादा मत बोल, जीरो से मल्टीप्लाई कर देंगे, है ना। तो it means zero से मल्टीप्लाई करने के बाद क्या आता है, जीरो ही आता है, ठीक है, जीरो कर देंगे। तो यहाँ पे क्या हो गया जीरो। Then अब देखो माइनस है यहाँ पे और नंबर के साथ भी माइनस है, और क्या करेंगे मल्टीप्लाई, क्योंकि इनके बीच में क्या है ब्रैकेट है, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा plus, minus minus became plus. कितने टाइम्स करेंगे, एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, एट थ्री जा twenty four, it means plus twenty four. Minus minus की मल्टीप्लाई होती है तो क्या बन जाता है प्लस। नेक्स्ट क्या हो जाएगा भाई माइनस ट्वेंटी नाइन। अब सिर्फ आपको इन्हें सोल्व करना है। अब हमें पता है सबसे पहले हम एडिशन को सोल्व करते हैं, ऐड करेंगे four four eight, five plus two seven. अब एडिशन हो गया, अब माइनस लिखेंगे। बोर्ड मास सीखा है ना अच्छे से, बहुत बार बताया आपको, हमेशा रिमाइंड कराती हूँ। तो यहाँ कितना हो जाएगा, एट में से नाइन तो जाता नहीं, तो कैरी करेंगे तो eighteen, eighteen minus nine nine. अब यहाँ पे क्या बचा six, six minus two four, answer. ठीक है, तो ये फॉर्मूला जब हमने सोल्व किया तो हमारे पास क्या आया फोर्टी नाइन। I hope आपको ये कंप्लीट एक्सरसाइज समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ मिलेंगे।